इन दिनों नेहा ककड रोहनवरीत के साथ अपनी शादी और अपने हनीमून को लेकर खूप सुर्खियों में हैं दोनों की हनीमून की पिक्चर्ज इन दिनों सोचल मीडिया पर काफी पसंद की जा रही हैं हाल ही में दोनों अपने हनीमून से वापस लोट आए हैं तो दोनों का फोकस अब अपने काम पर है नेहा जल्द ही रियालिटी शो इंडिन आइडल 12 में जज के तौर पर नज़र आने वाली हैं जुसके प्रोमो भी हाल ही में सामने आ चुके हैं इस शो के ओडिशन का एक वीडियो इन दिनों बड़ी ही तेजी से सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है लेकिन ये वीडियो वाइरल क्यों हो रहा है इसके पीछे की वज़़ा भी हम आपको बता देते हैं दरसल शो में ओरीशन देने आये जैपूर के कंटेस्टेंट शहजाद अली का ये वीडियो है शो में आये शहजाद इस वीडियो में बता रहे हैं कि वो जैपूर में कपड़े के दुकान पर काम करते हैं जब वो छोटे थे तब ही उनकी माचल बसी थी जिसके बाद उनकी नानी ने उनकी परवरिश की और मुंबई में इस शो में आने के लिए शहजाद की नानी नहीं बैंक से 5000 रुपे का कर्ज लिया है शो में अकसर कंटेस्टिन के लाइफ के स्ट्रगल के बारे में जानकर भावख हो जाने वाली नेहा का कड़ इस बात को सुनकर एमोशनल हो गई और वो शो में शहजाद की मदद करने से खुद को रोक नहीं पाई नहीं ने शहजाद की मदद के लिए उने तौफे में एक लाख रुपे दिये वहीं शो के दूसरे जजज विशाल डडलानी ने भी शहजाद को भरोसा दिलाया है कि वो उन्हें एक अच्छे गुरू से भी मिलवाएंगे जिसे नेहा ककड और विशाल डडलानी के साथ साथ सिंगर हिमेश रेशमया भी होस्ट करते नज़र आएंगे